Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya silai design. फ्रेंड्स, जैसे कि पता है आप लोगों को, हम लोगों की बेसिक सिलाई क्लासेस चल रही हैं, जिसमें कि हम लोगों ने अभी तक चौदह क्लास कंप्लीट किया है। तो ये हमारी पंद्रहवीं क्लास है। आज के दिन हम लोग सीखने वाले हैं प्रिंसेस कट ब्लाउज की ड्राफ्टिंग, ठीक है, और उसकी थ्योरी भी नोट करने वाले हैं, कॉपी कंप्लीट करने वाले हैं। हम लोगों ने सिंपल ब्लाउज बनाना सीख लिया है, अब हम लोग प्रिंसेस कट ब्लाउज सीखेंगे। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आप लोगों को अस्तर वाला ब्लाउज बताना चाह रही थी, लेकिन इतनी ज़्यादा ठंड थी कि मेरा मन ही नहीं किया है। तो अब हम लोग पहले प्रिंसेस कट ब्लाउज कंप्लीट कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग अस्तर वाले ब्लाउज को सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपल ब्लाउज हम लोग वो प्रिंसेस कट ब्लाउज सिंपल कपड़े में सीखेंगे बिना अस्तर के। फिर इसके बाद जब हम अस्तर वाले ब्लाउज बनाना सीखेंगे तो फिर हम प्रिंसेस कट ब्लाउज को अस्तर वाले में सीखेंगे। यानी कि हम अभी सिंपल ब्लाउज सीखे हैं तो सादे ही ब्लाउज में हम लोग प्रिंसेस कट भी सीख लेते हैं साथ में। उसके बाद हम लोग अस्तर वाला ब्लाउज बनाना सीखेंगे, तब हम वहाँ पर फिर अस्तर वाले में प्रिंसेस कट भी सीखेंगे, ठीक है। तो चलो अब हम लोग यहाँ पर सबसे पहले प्रिंसेस कट ब्लाउज की ड्राफ्टिंग और यहाँ पर थ्योरी हम लोग नोट कर लेते हैं। तो ड्राफ्टिंग हम लोग आप बाद में देखेंगे, पहले यहाँ हम थ्योरी देख लेते हैं। तो देखो, सबसे पहले हमें प्रिंसेस कट ब्लाउज बनाने के लिए हमें नाप किस किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखो फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले हमें लेंथ ले लेनी है, अपने ब्लाउज की जितनी भी तैयार लेंथ चाहिए तो वो निकाल के हम लेंगे। उसमें हमें जब कटिंग करना होता है तो डेढ़ इंच हम प्लस करके लेते हैं। तो ये हम लोग आगे ड्राफ्टिंग में सीख लेंगे। तो यहाँ पर अभी आप ये लिखते चलिए कि क्या क्या नाप की ज़रूरत पड़ेगी। इसके बाद शोल्डर, कंधा का नाप लेके रखना है और फिर हम यहाँ पर गले का नाप लेंगे, आर्म होल यानी कि मुड्ढा का नाप लेंगे, सीना का नाप लेंगे और कमर का नाप लेंगे। तो इस तरह से प्रिंसेस कट ब्लाउज हमारे इतने नाप में कंप्लीट हो जाएगा। अब देखो इसका मेथड क्या होता है बनाना। तो यहाँ पर हम कैसे बनाते हैं वो अपनी कॉपी में नोट कर लेते हैं। प्रिंसेस कट ब्लाउज के लिए कपड़े को डबल फोल्ड में रखेंगे। सबसे पहले नंबर आपको ये लिखना है। दूसरा नंबर है कपड़े के बंद भाग की तरफ से नेक के लिए निशान लगाएंगे। तीसरा नंबर है अप शोल्डर का निशान लगाएंगे और आर्म होल का निशान लगा के सेव दे देंगे। चौथा नंबर है अब हम प्रिंसेस कट के लिए बस्ट पॉइंट का निशान लगा के सेव दे देंगे। अब देखो आगे देख लेते हैं। पांचवा नंबर है सेव देने के लिए आपको नेक की तरफ से तीन साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है। तो देखो यहाँ पर हम लोग तीन और साढ़े तीन इंच किस केस में लेंगे। तो देखो अगर आप यहाँ पर बत्तीस से चालीस साइज का ब्लाउज बना रहे हो तो फिर आपको यहाँ पर साढ़े तीन इंच लेना है, और अगर आप यहाँ पर छब्बीस से तीस इंच साइज के बीच में ब्लाउज बना रहे हो तो आपको तीन इंच लेना है। तो ये तीन इंच हमें क्या लेना है, जो हमारी यहाँ से यहाँ तक की दूरी होती है, जो हमारा प्रिंसेस कट होगा, ठीक है। तो उसका निशान हमें इस साइज में, मतलब तीन और साढ़े तीन इस तरह से लेना होता है। अगर आप इस साइज का बना रहे हो तो साढ़े तीन इंच और छब्बीस से तीस इंच के बीच बना रहे हो तो तीन इंच, ठीक है। तो इस तरह से ये हमारा हो गया। अब छठा नंबर है, इसी निशान के ऊपर की ओर साढ़े तीन इंच पर निशान लगा देंगे। अब हम निशान को मिलाते हुए ट्रायंगल में शेप दे देंगे। अब हम निशान को आर्म होल से डेढ़ इंच पर की गोलाई वाले निशान में मिला देंगे, ठीक है। नौवां नंबर है, निशान मिलाते समय थोड़ा सा राउंड शेप दे देते हैं, तो मतलब राउंड में शेप देते हुए निशान लगाना है। ये जो हमारा राउंड में जैसे ऐसे सीधी लाइन हम नहीं ले जाएंगे, हल्की से इस तरफ को राउंड करेंगे और फिर यहाँ पर ऐसे निशान लगाएंगे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा थ्योरी। तो आप लोग कॉपी कंप्लीट कर लीजिए, जैसे कि कॉपी हम लोग पूरी कंप्लीट करते हैं, आगे भी कंप्लीट करने वाले हैं, तो उससे में आपको ये सारा नोट कर लेना है। अब इधर आपको ड्राफ्ट भी अपने कॉपी में बना के रखना है। तो यहाँ पर आप हेडिंग डाल लीजिएगा अपने अनुसार, जो भी आपको पसंद हो, हिंदी में या इंग्लिश में। आप देखो यहाँ पर हम लोग ये ड्राफ्ट कैसे बनाएंगे, तो देखो यहाँ से आपको लंबाई सबसे पहले लेनी है। तो लंबाई में हम कितना प्लस करते हैं, तो लंबाई में हम लोग यहाँ पर प्लस करेंगे सिर्फ डेढ़ इंच, ठीक है, क्योंकि हमारे इधर साइड को कपड़ा हमारा नहीं जाता है, सिर्फ इधर से कपड़ा जाएगा। तो जब हम लोग टक्स वाला ब्लाउज बनाते हैं, सिंपल ब्लाउज बनाते हैं, तो यहाँ पर हमारे टक्स लगते हैं, यहाँ पर यहाँ पर, तो हमारा कपड़ा ऊपर से भी जाता है, तो हम लंबाई में ज़्यादा प्लस करते हैं। लेकिन यहाँ पर सिर्फ डेढ़ इंच प्लस कर रहे हैं, हाफ इंच शोल्डर के लिए, एक इंच नीचे का फोल्ड करने के लिए, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से गले के लिए निशान लगाएंगे, तो ढाई इंच या फिर तीन इंच पर इसकी चौड़ाई लेंगे। तो अगर बहुत ज़्यादा हेल्दी साइज का बना रहे हो तो तीन इंच पर लेना है, वरना ढाई इंच पर ही लेना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब हम इसकी चौड़ाई जैसे लिए ढाई इंच, तो ढाई इंच हमको फिर इसके बाद चौड़ाई लेने के बाद लंबाई लेनी होगी। तो लंबाई आपको गला जितना तैयार रखना है फ्रंट पार्ट का, उसमें से हाफ इंच प्लस करके ले लीजिएगा और यहाँ पर हाफ इंच पर निशान लगाते हुए गोलाई कर लेना है। तो ये हमारा गला कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद यहाँ से कपड़े के बंद भाग से शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे, तो ये हम छः या साढ़े छः इंच पर लेंगे और इसके बाद आर्म होल नीचे की साइड लेंगे। तो देखो बाकी का सारा प्रोसेस हमारा जैसे हम सिंपल ब्लाउज बनाते हैं, जैसे हमने सिंपल ब्लाउज की ड्राफ्टिंग बताया था, सेम वैसे ही है। तो अब जैसे यहाँ से यहाँ तक हमने लिया जित आर्म होल वो सॉरी यहाँ से यहाँ तक हमने ले लिया अपना शोल्डर, तो पाँच इंच या छः इंच जो भी आपने लिया है। इसके बाद यहाँ से आपको आर्म होल लेना है, ठीक है। आर्म होल की गोलाई हमारी कितनी, यहाँ से यहाँ तक हमारा लंबाई कितना होता है, देखो मैंने इसका भी आपको चार्ट बनाया हुआ है। तो अगर आप मेरी रेगुलर वीडियो देखते हो तो आपको पता है, अगर आप पहली बार देखने आए हो तो आप मेरी वो वीडियो, मेरा चैनल चेक कर लेना, आपको वीडियो मिल जाएंगी, ठीक है। तो अब हमने यहाँ से यहाँ तक जो मेजरमेंट के हिसाब से हमने अपना आर्म होल लिया वहाँ से फिर इधर साइड को एक लाइन खींचेंगे। तो ये हम लाइन कितनी लाएंगे, जितना हमारा चेस्ट है, चेस्ट का हम चौथा भाग करेंगे, लेकिन यहाँ पर हम मार्जिन तीन इंच लेंगे। तीन इंच क्यों लेंगे, क्योंकि हमारा यहाँ पर कट लगेगा तो यहाँ पर हमारा सिलाई में जाएगा और हमें मार्जिन की भी ज़रूरत रहेगी, तो इसलिए हमें यहाँ पे तीन इंच प्लस करके लेना है अपने फ्रंट पार्ट में केवल, ठीक है। और सेम ऐसे ही नीचे का भी करना है। तो कमर हमारी जितनी है उसका हम चौथा भाग करके यहाँ पर फिटिंग का निशान लगाएंगे, उसके बाद तीन इंच मार्जिन ले लेंगे। इस तरह से ये हमने यहाँ पर मार्जिन ले लिया। अब ये हमने इतना निशान बना लिया। अब देखो यहाँ पर हम ये कैसे करते हैं, ये लाइन हम कैसे लाते हैं, तो देखो कपड़े के बंद भाग से हम साढ़े तीन इंच या फिर तीन इंच लेते हैं। तो क्यों, किस केस में लेते हैं ये मैंने आपको लिखवा दिया। अगर आप बत्तीस से चालीस साइज के बीच में बना रहे हो तो फिर आपको साढ़े तीन इंच लेना है। छब्बीस से तीस इंच के बीच में बना रहे हो तो फिर आपको तीन इंच लेना है। अब हम इसकी लंबाई कैसे लेंगे, तो देखो ये हमारा जो इतना डॉट होता है ना, तो इसकी लंबाई जैसे हमने यहाँ से यहाँ तक की दूरी साढ़े तीन इंच ली तो इसकी लंबाई भी हमें साढ़े तीन इंच लेना है। अगर यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमने तीन इंच ली तो इसकी लंबाई भी हमें तीन इंच लेनी है। अब देखो यहाँ तक हमने निशान लगाया और जैसे हम टक्स के लिए निशान लगाते हैं तो देखो यहाँ पर हाफ इंच इधर साइड और हाफ इंच इधर साइड हमको निशान लगाना है इस लाइन के बाहर से, यानी कि इस लाइन को मिला के दोनों साइड से हमें एक इंच कपड़ा यहाँ बीच से कट करना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऊपर से बस्ट पॉइंट का निशान लगाएंगे और फिर बस इसी लाइन से हम इस तरफ को गोलाई कर लेंगे इस तरह से थोड़ी सी, ठीक है। तो इस तरह से ये हो गया हमारा प्रिंसेस कट ब्लाउज के फ्रंट पार्ट का ड्राफ्ट। और इसके बाद अब हम लोग यहाँ पर नीचे देख लेते हैं बैक पार्ट का, तो सेम रहेगा हमारा वही, लेकिन यहाँ पर जो हमारा मार्जिन होगा यहाँ हम दो इंच लेंगे क्योंकि यहाँ पर तो हमारा कट लगेगा नहीं, केवल हमारा फ्रंट पार्ट में लगेगा। तो ये हम मार्जिन यहाँ पर दो इंच लेंगे, बाकी सारा वही रहेगा। बस यहाँ पर हमें दो इंच पर गोलाई करना है, यहाँ पर हमने डेढ़ इंच पर गोलाई किया है ये, ठीक है। अब देखो ये हमारा हो गया बैक पार्ट और ये हो गया फ्रंट पार्ट। तो इस तरह से आप पूरा लिख लीजिएगा। ये देखो यहाँ पर हमने लिखा क्या है, बस्ट पॉइंट फार्मूला, ऊपर से कम हाइट, यानी कि देखो बस्ट पॉइंट अगर आपको निकालना नहीं आता है अपने बॉडी के ऊपर से और ब्लाउज के ऊपर से, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर मैं एक फार्मूला दे देती हूँ। अगर ऊपर से आप यहाँ से आपको इंची टेप रखना है, अगर आप कम हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पर हम नौ इंच ले लेंगे इसकी बस्ट पॉइंट। और अगर आप मीडियम हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो तो फिर आपको यहाँ पर साढ़े नौ इंच ले लेना है। और अगर आप बहुत ज़्यादा हाइट वाली लेडीज़ का बना रहे हो तो फिर आपको ये बस्ट पॉइंट की लंबाई आपको दस इंच लेनी है, ठीक है। इस तरह से ये हमारे बस्ट पॉइंट के निकालने का फॉर्मूला हो गया। तो फ्रेंड्स देखो इस तरह से ये हो गया हमारा प्रिंसेस कट ब्लाउज का ड्राफ्ट और ये हो गया हमारे प्रिंसेस कट ब्लाउज की थ्योरी, ठीक है। तो जैसे हम लोग बोर्ड पर भी इसकी ड्राफ्ट बनाना सीखते हैं, लेकिन इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है तो मेरी बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हो रही है कि बोर्ड पर मैं आप लोगों को प्रिंसेस कट ब्लाउज की ड्राफ्टिंग बताऊं। मैंने देखो यहाँ पर आपको सिंपल बेल्ट वाले ब्लाउज़ की भी ड्राफ्टिंग नहीं बताया है बोर्ड पर। तो फ्रेंड्स देखो अभी हम लोग ये सारा कुछ इतना कंप्लीट कर लेते हैं। देखो जब थोड़ी सी ठंड कम होगी उसके बाद हम लोग फिर अपने सारे ड्राफ्ट जो हमारे बचे हुए हैं वो हम लोग बाकी आगे आने वाली क्लास में कंप्लीट करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और समझ में भी आ गया होगा। जहाँ पे भी तो इसमें समझना क्या है, इसमें आपको सारा कुछ नोट करना है, तो बस आप नोट कर लीजिएगा। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम लोग पहले पेपर में प्रिंसेस कट ब्लाउज की कटिंग करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। और वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी और आप वीडियो को वॉच कर सकोगे।